गुड मानिंग स्टुडेंट कैसे हैं आप लोग चलिए हम स्टेड़ी सुरू करते हैं क्लास यू की जी आपका सब्जेक्ट होगा हिंदी हिंदी की वीडियो नंबर आपके है 21 20 में हमने सिख लिया था बड़ी की मात्रा किस तरीके से लगाई जाती है और कैसे जोड़कर पढ़ी जाती है ठीक है जोड़कर कैसे लिखा भी जाती है अब हम सिखेंगे बड़ी की मात्रा में किस तरीके से वर्ड को जब लिखा होता है तो पढ़ा जाता है ठीक है तो आप एपके लिखेए इबड़ी की मातरा इख तो क्या बन गया इए फिरी दवाई तो आगे हम देखते हैं सबदों को उचारन कीजिए क्या करना इसको पढ़ना है आखा, खापे बड़ी की मात्रा खी, रो, क्या बन गया, खीर बापे की मात्रा बड़ी की मात्रा है, तो आप कैसे पढ़ेंगे, बड़ा गीचेंगे मतलब बापे की मात्रा बी, रो, क्या बन गया, बीर, क्या बन गया, बीर ठीक है, तो इसी तरीके से आप पढ़ेंगे हापे बड़ी की मातरा ही, र, हीर क्या बन गया, हीर हापे बड़ी की मातरा ही, रापे आके मातरा तो रा आ रा प्या की मात्रा रा तो ही प्या की मात्रा ही रा प्या की मात्रा रा तो ही रा ना प्या की मात्रा नी फिर रो तो नीर खा प्या की मात्रा खी रा प्या की मात्रा रा खी रा मी ता सी मा ठीक है? तो जिस तरीके से हमारी आवाज आ रही है उसी तरीके से कैसे बड़ी की मात्रा पढ़ना है ठीक है नी लापय की मात्रा ला तो नी ला चाबी चाबी माली माली खाली खाली पी ला पी ला दादी दादी पू यह आपको नहीं पढ़ना ओकी मात्रीक शब्दा गी ठीक है तो इसको नहीं पढ़ेंगे आप इसको नहीं पढ़ेंगे जब हो की मातर हम सuleने तब हम चीन आगे दिवाली पसीन टिक्क है तो आपको इसी तरीके से पढ़ना और चो बड़ी की मात्रा देखनी है कि किस तरीके से लगाई जाते हैं और कैसे पढ़ा जाता है जब आपको मैं नोट बुक में वर्क देगी तो आप नोट बुक में करेंगे ठीक है बाइ स्टूडेंट